हेलो एवरीवन, हम लोग आज पढ़ेंगे jogen chowdhury को। jogen chowdhury, इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में। उन्नीस सौ उनतालीस में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म जो हुआ था वो पूर्वी बंगाल, जो कि वर्तमान में बांग्लादेश में पड़ता है, वहाँ के पूर्वी बंगाल के फरीदपुर नामक गांव में हुआ था, जो अब जो है बांग्लादेश में पड़ता है। ये एक बंगाल के चित्रकार थे। इनके चित्र ये किस लिए प्रसिद्ध हैं? तो ये जो जाने जाते हैं और प्रसिद्ध हैं, वे प्रकृति और मनुष्य के चितेरे के रूप में जाने जाते हैं। प्रकृति और मनुष्य के चितेरे के रूप। इनकी जो शिक्षा हुई थी, jogen chowdhury की शिक्षा कहाँ हुई थी? तो इनकी शिक्षा हुई थी कोलकाता में। इनकी शिक्षा कोलकाता में हुई थी, college of art and craft Kolkata में। पचपन से साठ के बीच में इनकी शिक्षा हुई थी। शुरुआती में तो हम जैसे कि हमने पढ़ा कि बांग्लादेश में इनका जन्म हुआ, पूर्वी बंगाल में, जो कि अब बांग्लादेश में आता है, वहाँ के एक पूर्वी बंगाल के फरीदपुर नामक गांव में हुआ था, उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था, ये हम पढ़ चुके हैं। तो इनका जन्म हुआ था बंगाल में। बाद में देश का जब, जब बंगाल का बंटवारा हुआ तो इनका परिवार कोलकाता आ गया। कोलकाता आ गया तो इनकी जो शिक्षा हुई वो कोलकाता में हुई थी। इन्होंने कई जगह पर प्रदर्शनियाँ लगाई, जैसे कि जापान में लगाई, वहाँ पे फुकुओका कोई जगह थी, एशियाई कला प्रदर्शनी में इन्होंने भाग लिया था। ऑक्सफोर्ड म्यूज़ियम में भी इनके चित्र प्रदर्शित हुए थे। लंदन में भारत महोत्सव में भी इनका काम जो है प्रदर्शित हुआ था। फिर गैलरी सेवन की बम्बई के उद्घाटन प्रदर्शनी में इन्होंने भाग लिया था। तो ये कुछ प्रदर्शनियाँ इनकी समूह, समूह प्रदर्शनियाँ भी इन्होंने की, एकल प्रदर्शनियाँ भी आयोजित की। तिरसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में इन्होंने प्रदर्शनी आयोजित की कोलकाता में। उसके बाद छिहत्तर में पेरिस में, छिहत्तर में उसके बाद फिर तिरासी में बड़ौदा में, तिरासी में अहमदाबाद में, इन, इनकी कई जो है प्रदर्शनियाँ हुई थी। और आप आ, इनके कुछ और भी चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि इनके बारे में एक चीज़ और विशेष मिलती है, ये राष्ट्रपति भवन में क्यूरेटर के रूप में भी रहे हैं।
jogen chowdhury Rashtrapati Bhavan में क्यूरेटर के रूप में रहे हैं। एक पत्रिका का भी इन्होंने संपादन किया था, उसका नाम है आर्ट टुडे। आर्ट टुडे पत्रिका का संपादन किया था jogen chowdhury ने। इन्होंने आर्ट टुडे नामक पत्रिका का प्रकाशन उन्नीस सौ इक्यासी में किया था, 1981 में इन्होंने किया था। याद रख लेंगे, jogen chowdhury ने आर्ट टुडे नामक पत्रिका का प्रकाशन उन्नीस सौ इक्यासी में किया था, निकाली थी ये पत्रिका। इन्होंने गैलरी की स्थापना भी की थी, जिसकी गैलरी 26 की स्थापना इन्होंने की थी तथा आर्ट फोरम की भी स्थापना की थी। जो गैलरी 26 की स्थापना इन्होंने की थी, प्रमुख, कुछ प्रमुख कलाकारों के साथ मिलकर की थी, जैसे कि हम लोग बीसी सान्याल को भी पढ़ते हैं गैलरी 26 के लिए, तो ये जो, ये भी जाने जाते हैं गैलरी 26 के लिए। इनके चित्रों में हम कौन सी विशेषताएँ देखते हैं? इनके चित्रों में जो है कोलकाता प्रवास के दौरान इन्होंने जीवन के कोलकाता के विभिन्न पक्षों को चित्रित किया और कोलकाता के कोलकाता के ग्रामीण जीवन और कोलकाता के विभिन्न कोलकाता के विभिन्न पक्षों का इन्होंने चित्रण किया। और इनके चित्रों में नारी आकृतियों को इन्होंने मांसलता युक्त दिखाया है, सुंदर दिखाया है, इंद्रिय शक्तिशाली होने के साथ साथ दुखी भी चित्रित किया है। इनकी नीली साड़ी, अब कई सारी चित्र भी हैं, इसमें नीली साड़ी भी एक चित्र है। तो नारी आकृतियों के बारे में, नारी आकृतियों को इन्होंने शक्तिशाली होने के साथ साथ दुखी भी चित्रित किया है। इनके जो चित्रों में आकृतियाँ दिखती थी, कभी बीभत्स तथा कभी सुंदर दिखती थी, मतलब कभी भयानक और कभी सुंदर इनके जो चित्र में थी, चित्र में जो है दिखाई पड़ती है आकृतियाँ बीभत्स और सुंदर। इन्होंने चित्र रचना के लिए, jogen chowdhury ने चित्र रचना, रचना के लिए स्याही व मोम के रंगों का भी प्रयोग किया है और ये रंगों में एक विशेष गोंद का प्रयोग करते थे। एक बार प्रश्न भी पूछा गया था डीएसएसबी के पेपर में कि स्याही व मोम के रंगों से चित्रण करने वाले बंगाल के चित्रकार जिन्हें 2014 में राज्यसभा का सांसद सदस्य बनाया गया था। तो एक और बात इनके बारे में जो नोट पॉइंट ध्यान रखना रहता है कि इन्हें 2014 में राज्यसभा का सांसद सदस्य भी बनाया गया था, जो कि पूछा भी जा चुका है पेपर में। किसको बनाया गया था? jogen chowdhury को बनाया गया था। अब इनके चित्रों को देख लेते हैं। इनके चित्र हैं, देखिए एक चित्र है इनका फूल और महिला, देख सकते हैं आप इसमें प्रकृति और जैसा कि मैंने बताया था मनुष्य और प्रकृति का चितेरा कहा जाता है, तो इसमें प्रकृति भी है मनुष्य भी है चित्रों में जो इनके दिखाई देता है। और इनका ये जो गणेश नामक चित्र बना हुआ है, इनका जो ये गणेश नामक चित्र यहाँ पे दिख रहा है, तो जो जोगेन ने गणेश के जो चित्र बनाए हैं, गणेश जी के जो चित्र इन्होंने बनाए हैं, उसमें व्यंग्यात्मक पद्धति का इन्होंने सहारा लिया है। इनके चित्रों में वनस्पतियाँ स्वप्न व स्मृति की तरह, जैसे कि आप एक चीज, ये तो गणेश की बात हुई, ये वाला जो चित्र आप देख रहे हैं तो इनके चित्रों में ये भी दिखाई दे, इनके चित्रों में ये भी दिखाई देता है, क्या दिखाई देता है कि इनके चित्रों में वनस्पतियाँ स्वप्न व स्मृति की तरह दिखती हैं। तो ऐसा कुछ है। और प्रकृति और मनुष्य का सघन रिश्ता इनके काम में प्रकट हुआ है। तो ये इस चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं। ये इनका एक और चित्र है, ये कपल नामक कपल एक चित्र है। तो ये इनके कुछ प्रमुख चित्र हो गए। तो यहाँ पर हमने तीन चित्रों को देखा, आ, महिला और फूल और गणेश, और तीसरा चित्र था तो वो युगल करके आता है कपल। इनकी नीली साड़ी, नीली साड़ी भी इनका चित्र है। और इनके चित्रों की बात करें तो चंद्रमा है, बाघ है, गणेश है, नटी विनोदिनी पूछी जाती है इनकी, इनका जो चित्र है, और युवा मनुष्य है, जोड़ी है, नीली साड़ी है। तो ये कुछ चित्र हैं जो इनके पूछे जाते हैं। बाकी एक बार हम मोटा-मोटा देख लेते हैं। हम देख लेते हैं कि jogen chowdhury के बारे में हमने क्या देखा। तो jogen chowdhury के बारे में हमने ये पढ़ा कि jogen chowdhury का जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में। कहाँ हुआ था? फरीदपुर बांग्लादेश में हुआ था। फरीदपुर पूर्वी बंगाल में हुआ था, जो कि अब बांग्लादेश के अंतर्गत आता है। jogen chowdhury की शिक्षा कहाँ हुई थी? कोलकाता में हुई थी। ये गैलरी छब्बीस के सचिव रहे हैं तथा संस्थापक भी रहे हैं, राष्ट्रपति भवन के क्यूरेटर रहे हैं। का स्याही के रंगों से इन्होंने रेखांकन, शांति निकेतन में रहते हुए स्याही के रंगों से रेखांकन किया। और ये जो है दो हज़ार चौदह में राज्यसभा के पद पर भी कार्यरत रहे हैं। और सामाजिक जागरूकता इनके चित्रों में देखने के लिए मिलती है। स्याही व मोम के रंगों से चित्रण करने वाले बंगाल के चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। तो ये थे इनके बारे में जो विशेष जो नोट हमें ध्यान रखना रहता है, नोट पॉइंट थे। तो thank you, keep watching and sharing.